नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे simple pharmacy study channel में स्वागत है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे फ्रेंड्स telmisartan tablet के बारे में। इसका उपयोग देखेंगे, इसके साइड इफेक्ट के बारे में बात करेंगे, कैसे उपयोग करना है इसके बारे में बात करेंगे, कौन कौन सी दवाइयों के साथ में नहीं लेना चाहिए इसके बारे में बात करेंगे, और कौन सी बीमारियां होने पर आप इसका इस्तेमाल करने से बचें, और आखिरी में हम देखेंगे इसके ब्रांड नेम के बारे में कि मार्केट में आपको ये किस नेम से मिल जाएगी। दोस्तों, माई सेल्फ धर्मेंद्र फार्मासिस्ट, मैं एक रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट हूं। मैं इस चैनल पे आपको मेडिसिन से रिलेटेड जानकारी और फार्मेसी से रिलेटेड इंफॉर्मेशन देता रहता हूं। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, अगर हम टेल्मिसार्टन की बात करें कि आखिरकार ये क्या है, तो फ्रेंड्स ये एक एंजियोटेंसिन रिसेप्टर ब्लॉकर क्लास की मेडिसिन होती है। इसके अगर हम उपयोग के बारे में बात करें फ्रेंड्स, तो इसका उपयोग मुख्य रूप से हाइपरटेंशन को ठीक करने के लिए किया जाता है, मतलब हाई ब्लड प्रेशर को ठीक करने के लिए किया जाता है। जिस, जिसका बीपी फ्रेंड्स बढ़ा होता है उसको ठीक करने के लिए इस मेडिसिन का इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, इसका इस्तेमाल हार्ट अटैक से बचने के लिए किया जाता है, स्ट्रोक से बचने के लिए किया जाता है। दोस्तों, इसका इस्तेमाल हार्ट फेल्योर से बचने के लिए किया जाता है। दोस्तों, ये जो मेडिसिन है ये बहुत ही कारगर मेडिसिन है इन बीमारियों के लिए। अब हम बात कर लेते हैं कि आपको ये मेडिसिन इस्तेमाल कैसे करना है। तो दोस्तों, इस मेडिसिन का इस्तेमाल आप खाना खाने के बाद या फिर खाना खाने के पहले कर सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं फ्रेंड्स कि कौन-कौन से कॉमन साइड इफेक्ट आपको देखने को मिल सकते हैं इस मेडिसिन का इस्तेमाल करने के बाद। तो दोस्तों, आपको दोस्तों अपर रिस्पिरेटरी ट्रैक्ट में इन्फेक्शन हो सकता है, साइनस इन्फेक्शन हो सकता है, बैक पेन हो सकता है और आपके डायरिया हो सकती है। ये इसके कुछ कॉमन साइड इफेक्ट होते हैं। अगर इसके अलावा कोई और दूसरा साइड इफेक्ट आपको देखने को मिले तो अपने डॉक्टर को उसके बारे में बताएं। दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं कि ये जो मेडिसिन है ये लेते समय आप क्या-क्या सावधानियां बरत सकते हैं। तो फ्रेंड्स, एल्कोहल के साथ में इसका इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना है। दोस्तों, अगर किसी माता के प्रेगनेंसी है तो उस केस में अपने डॉक्टर से सलाह लेके ही इस टैबलेट का इस्तेमाल करें। अगर फ्रेंड्स कोई माता बच्चे को दूध पिलाती हैं तो उस केस में ये मेडिसिन सेफ है। गाड़ी चलाते समय फ्रेंड्स इस मेडिसिन का इस्तेमाल आपको नहीं करना है। अगर लीवर या फिर किडनी से संबंधित आपको कोई बीमारी है तो उस केस में अपने डॉक्टर की सलाह लें, फिर इस मेडिसिन का इस्तेमाल करें। अब हम बात कर लेते हैं फ्रेंड्स कि वो कौन सी बीमारियां हैं जिनमें इस मेडिसिन का इस्तेमाल करने से आप बच सकते हैं या फिर इस्तेमाल करने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह अवश्य ले, लेनी चाहिए। दोस्तों, अगर आपको हाइपरकैलेमिया है या फिर टेल्मिसार्टन जो टैबलेट है इससे किसी भी प्रकार की एलर्जी है तो फ्रेंड्स इस टैबलेट का इस्तेमाल करने से आप बचें। अब हम बात कर लेते हैं कि किन दवाइयों के साथ में इस टैबलेट का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। दोस्तों, एकार्बोज या फिर डेक्स्ट्रोमेथॉर्फेन के साथ में इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। दोस्तों ग्वेनिफिनेसिन या फिर एम्लोडिपाइन के साथ में इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। अब हम बात कर लेते हैं दोस्तों कि मार्केट में आपको ये किस नेम से और कितने रुपए की मिलेगी फ्रेंड्स। दोस्तों telma 40 tablet आती है जो कि 220 रुपए की 30 टैबलेट आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पे मिल जाएंगी। दोस्तों telisa 40 tablet आती है जो कि 109 रुपए की 15 टैबलेट आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पे मिल जाएंगी। दोस्तों Telmikind 40 आती है जो कि चौंतीस रुपए की 10 टैबलेट आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पे आसानी से मिल जाएंगी। दोस्तों उम्मीद है वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में।